नमस्कार वुदेश की खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आकाश अमेरिका में राश्टपती चुनाव कौन जीतेगा जो बाइडेन या डोनल्ल टरम इसका जबाव संभवता आज शाम तक मिल जाए फिलाल बाजी बाइडेन के हाथ लगती नजर आ रही है नियुवर्क टाइम्स के मताबिक वे 253 एलेक्टोरल वोट जी चुके हैं टरम के खाते में 214 वोट हैं टरम ने वोटों की गिनिती पर सवाल उठाया है इसके लिए टरम सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं टरम ने ट्वीट कर कहा कल जहां हम जीत रहे थे वहां अचानक पीछे कैसे हो गए पिछली रात मैं मजबूती के साथ लीड कर रहा था, के राज्यों में डेमोक्रेट ने मदगडना पर कंट्रोल किया, वहीं बीडेन ने कहा है कि हमें पूरा भरोसा है कि जीत हमारी होगी, मगर ये सिर्फ हमारी अकेली की जीत नहीं होगी, ये जीत अमेरिकी लोगों की ह हमारे लोगतंत्र की होगी अमेरिका की होगी दूसरी तरफ ट्रम्प के चुनाविया वियान में पैंसिलवेनिया मिशिगन और जॉर्जिया सरकार पर मुकदमा दायर किया गया है इन राज्यों में अमेरिक राश्पती ट्रम्प अपने प्रतिदंदी जो बिडेन से पीछ र वाना चाहते हैं राश्पती ट्रम्प के कैंपेइन मेनेजर बिल स्टेपियन ने कहा कि हम पैंसिलवेनिया में जीत की घूशना कर रहे हैं यह किसी भावना के अधार पर नहीं बलकि गडित के अधार पर है अगर हम सभी कानूनी बैलेट गिनते हैं तो हम जीतते हैं अमेर बिडेन को 264 एलेक्टरार कॉलेज सीट पर जीत हासिल हुई है जबकि राश्पती ट्रम्प 214 पर ही बने हुए हैं बिडेन को 50.4 फीजदी वोट मिले हैं वहीं ट्रम्प को 48 फीजदी वोट मिले हैं अमेरिका में भारत की तरह चुनाव आयोग जैसी संस्ता नहीं है वहीं हर राज्य के अपने अलग गानून है ऐसे में सभी राज इनका पालन करते हैं यही वज़ा है कि वहां कौन जीता और किसे कितने वोट मिले इसकी इधिकारिक जानकारी सरकारी अजेंसी के मारफरत ज जारी नहीं होती इसके मजाए फॉक्स न्यूज और एसोसियेट प्रेस जैसी समचा संगटनो दौरा जारी रोजानों से प्रिणाम का आखलन किया जाता है इनके पास देशबर की मदगर्ना के आखलों का संकलन होता है जिनके अधार पर वे विभिन्न राज्यों में प्रत प्रेक के बाद एक बाद फिर से आपका स्वागा थर बढ़ते एंगली ख़बर की होता हीरा कारवारी निरामोदी को देश में प्रत्यरपित करने की दिशा में भारती अफसे सरों को एक काम्यावी मिली है ब्रिटिश सर अदालत ने नीरव के खलाप सबूत सुईकार कर लिये हैं इस फैसले के पहले जिला न्याइधिश सैमुल गूजी ने वैस्ट मिन्स्टर में रजिस्ट्रेट अदालत में सीब्याई और प्रवर्त निदिशाले दोरा पेश कु हाउस के पास ब्लैक लाइव मैटर प्लाजा पर एक्जिट हुए पिछले कुछ दिनों में यह जग है आश्वेतों के आंदुलन का प्रमुकिस्थान बना हुआ है इन लोगों ने ट्रम के खिलाफ नारे लगाए सड़के जामकी और पठा के फोड़े भारती सेना के प्रमुक जनरल मनोज मुकुन नर्वडे बुधवार को तीन दिल की यात्रा पर नेपाल की राजधानी काठ मांडू पहुचे नर्वडे नेपाल के आर्मी चीफ जनरल पूर्ण चंदर्थापा के न्योते पर वहां गए हैं नेपाल के राजध मती विद्ददेवी भंडारी आज नर्वडे को नेपाल सेना उनरैरी जनरल की रैंक से सम्मानित करेगी 1950 से ही ऐसी परंपरा चली आ रही है कि इसमें भारत भी नेपाल सेना के चीफ को भारति सेना के जनरल की उनरर्णरी रैंक दिता है अमेरिके चनाव में फिल्मेकर मीरा नायर के बेटे नितियात रजदिया है जोहरान ममदानी पहले साउथ एशियन है जिनोंने नियू यॉर्क स्टेट असेम्बली में सीट जीती है जोहरान को नियू यॉर्क के 36 असेम्बली जिले एस्टोरिया के लिए बिना विरोध चुन लिया गया है युगांडा के कमपाला में जन्मे जोहरान जब 7 साल के थे तब उनका परिवार नियू यॉर्क चला गया जोहरान वहीं पले बड़े अपनी जीत के बारे में जोहराने लेखा कि यह आफिशियल है कि हम जीत गए हैं मैं अमीरों पर टेक्स लगाने गरीबों को ठीक करने गरीबों का घर बसाने और समाजवदी नियॉयॉर्क बनाने के लिए आलवानी जा रहा हूँ लेकिन मैं इसे अकेले नहीं कर सकता एक बड़े आमदुलन की जरूरत होगी इसी के साथ मुझे देजिये अजाज़त नमस्कार